जुग्राण सर जी की एक बात पर बात करना जा रहा था कि सर ने कहा कि कोरोना आ गया भी सरकार को नर्सेज वगरा ये सब फर्मने परती करनी चाहिए थी जो कि ये लोग नहीं किये एक बात कहना चाहता हूँ उत्रा खंड के चात्रों के लिए कोरोना से कम नहीं है ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ बताइए आबकारी परवर्तन शिपाई का जो विग्यापन निकाला गया 2017 में निकाला गया और आज 2020 हो गया कितनी सरम की बात है कि उसका एक्जाम आज तक नहीं हुआ है जो लड़का तैयारी के लिए गया होगा तहरादून या हलदवानी अपने घर से बाहर बताइए उसकी मनोदसा क्या हो गई होगी आज क्या वो कभी दूसरा फॉम भरने की हिम्मत करेगा पुलिस की भरती देखे सर पुलिस की भरती लास्ट टाइम 2014 में आई थी 2014 के बाद तीन साल के बाद ये सरकार आई हम लोगों ने मोदी जी के कहने पर डेवल इंजन को चुना 2014 में पुलिस की भरती आई 15 तक होते होते वो फिनिस हो गई तो 17 में नहीं सरकार आई आज तीन वरसे पूरे हो गए यानि उस भरती को आए होए 6 वरसे हो गए अब बताइए कि जो लड़का उस समय 18 साल में होगा 2014 में वह लड़का 24 साल का हो गया होगा और उत्राखंट पुलिस में भरती होने के लिए मिनिमम एज जर्नल के 18 होती है और मैक्सिमम होती है 22 साल तो बताइए एक नया लड़का जो उस समय यंग होगा बिलकुल साड़े सतरा साल का या एक पुरेट 18 साल का कुछ दिनों से वो बाहर हो गया होगा फॉम मी भर पाया होगा एक चैनले से खतम हो गई और पुलिस की भरती नहीं आई बताइए जो किसान का बेटा मर्दूर का बेटा पुलिस में आर्मी में जाने के लिए दिन रात पशिना बहाता है तो ये सरकार उसके लिए कोरोना नहीं है तो क्या है मैं तो कहता हूँ कि हम तो जेल रहे कोरोना पिछले तीन साल से और बापू हमको ना डराओ ये चाइना के माल से चाइना से आज कोरोना आया है लेकिन उत्राखंड का चात्र पिछले तीन साल से कोरोना जेल रहा है कि जब से यह सरकार आई आज उत्राखंड का साथ स्वयंग को ठगा सा महसूस कर रहा है ताहिए वो प्रवक्ता की तयारी करने वाला हो पिछले दो सानों से हम देख रहे हैं किस परकार से विग्यापन अखबार में आते हैं मैंने अभी बताया था साथ जून 2017 को अखबार में आया है कि उसकी वीडियो भी वीडियो की भरती होगी और वो लगातार 2018 में भी आते रहा 2019 में भी आते रहा जुगरान सर को पता है हम लोगों ने एक जनुवरी 2019 को भी युकेतर पलशी का गहराओ किया था 10 जुलाई को भी टाहेता है कि आप छात्रों की आवाज को उठा है आज इस सरकार को कोई फरक नहीं पड़ता कि युःा कुछ करे आज में इस सरकार को भी